मया अध्यक्षेण प्रकृतिः सूयते सचराचरम हेतुना अनेन कौन्तेय जगत विपरिवर्तते। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के नौवें अध्याय का दसवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, मया अध्यक्षेण प्रकृतिः, अर्थात मेरी अध्यक्षता द्वारा है प्रकृति। सूयते सचराचरम, अर्थात व्यक्त कर उसे चलाता रोकता हूँ। हेतुना अनेन कौन्तेय, अर्थात इस कारण से है कौन्तेय, जगत विपरिवर्तते, अर्थात जगत परिवर्तित होता है। तो श्री कृष्ण यहाँ पर अपनी भौतिक शक्ति के विषय में बता रहे हैं और वो ये कहते हैं कि इस संपूर्ण प्रकृति का अध्यक्ष मैं हूँ, मैं ही इसे चलाता हूँ और रोकता हूँ और मेरे द्वारा ही ये जो जगत है वह परिवर्तित होता है। तो आज के समय में हम लोग ये मानते हैं कि हम इस संपूर्ण ब्रह्मांड के कार्यों को समझ चुके हैं, हम विज्ञान को बहुत अच्छे से जानते हैं और हम ये मानते हैं कि ये जो ब्रह्मांड है यह निश्चित नियमों द्वारा चलता है और ये जो निश्चित नियम है ये हम विज्ञान द्वारा समझ चुके हैं, जहाँ पर कि हम कहते हैं कि जो न्यूटन के सिद्धांत हैं या जो मैक्सवेल के सिद्धांत हैं, तो ये जो सिद्धांत हैं इनके द्वारा हम ये समझा सकते हैं कि प्रकृति में हो रही जो घटनाएं हैं वह किस प्रकार से होती हैं। तो ये जो समझ है विज्ञान की, ये निश्चित ही एक परिष्कृत समझ है और निश्चित ही हम प्रकृति को बहुत गहराई से अभी समझने लगे हैं। किंतु यदि आप विज्ञान में और गहरे में उतरें तो आप तब ये पाते हैं कि जितना ये परिभाषित हमारा ये संसार हमें प्रतीत होता है विज्ञान द्वारा, ये वास्तव में उतना परिभाषित है नहीं। अर्थात जो घटनाएं यहाँ पे हो रही हैं वह निश्चितता से ही होंगी, इसके बारे में हम कह नहीं सकते। तो ये जो विचार है इसको समझने के लिए आपको क्वांटम मैकेनिक्स को समझने की आवश्यकता है और क्योंकि यहाँ पर हमारे पास उतना समय नहीं है तो इस कारण से मैं आपको क्वांटम मैकेनिक्स पूर्ण रूप से तो समझा नहीं सकता, क्योंकि उसमें बहुत सारा गणित का उपयोग होता है, बहुत से सिद्धांत हैं, तो वो तो मैं आपको समझा नहीं सकता। किंतु मैं यहाँ पे आपको एक बहुत ही सरल रूप में समझाने का प्रयास करूँगा कि कैसे ये जो संपूर्ण सृष्टि है ये वास्तव में उतनी तार्किक नहीं है जितनी तार्किक हमें ये लगती है। तो लोग यदि ये कहें कि बहुत ही तार्किक है और हर वस्तु यहाँ पे और हर घटना यहाँ पे पहले से ही परिभाषित है और उसकी जो प्रगति होगी वो भी एक परिभाषित रूप में होगी, तो वास्तव में ऐसा नहीं होता है।
यदि आप क्वांटम क्षेत्र में जाते हैं, जो कि बहुत ही छोटे छोटे अणुओं वाला क्षेत्र है, जो कि एक बहुत ही सूक्ष्म क्षेत्र है, ये एक ऐसा क्षेत्र है जो कि हमें ऐसे स्पष्ट दिखाई नहीं देता, किंतु उसमें जो हो रहे प्रभाव होते हैं उसका प्रभाव हमारे जीवन पर भी पड़ता है। तो यदि आप क्वांटम क्षेत्र में जाते हैं तो वहाँ पे आप देखेंगे कि जब घटनाएं वहाँ पे घट रही होती हैं, उनके जो परिणाम होते हैं वह परिभाषित नहीं होते हैं। अर्थात ऐसा नहीं होता है कि एक एटम यदि दूसरे एटम से टकराता है तो जो दूसरा एटम है वो किसी एक ही दिशा में जाएगा, ऐसा नहीं होता। या आप ये नहीं कह सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन है वो यदि एक स्थिति में है और आप उस पर किसी दूसरे कण से या अणु से उस पर प्रहार करते हैं तो वह उसी स्थिति में जाएगा, ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे संभावनाएं होती हैं। यहाँ पे ऐसा होता है कि कोई एक घटना जो है वह जब आगे बढ़ेगी तो उसका जो परिणाम होगा वह निश्चित नहीं होता है, वह कई सारे परिणामों का एक समूह होता है जहाँ पर कि प्रत्येक परिणाम की एक संभावना होती है। तो जब कोई घटना घटती है तो होता यह है कि उन कई परिणामों में से कोई एक परिणाम निकल कर आता है और उसकी एक संभावना होती है जो कि उस समय पर फिर 100% हो जाती है, लेकिन उससे पहले उसकी संभावना कुछ और रही होती है, बहुत कम रही होती है। तो ये जो संभावनाएं होती हैं कि ये भी परिणाम हो सकता है, ये भी परिणाम हो सकता है, ये भी परिणाम हो सकता है, और फिर उनमें से एक कोई परिणाम चुन के बाहर निकल के आता है, यानी सृष्टि जो होती है उनमें से किसी एक परिणाम को चुनती है और वह उसको लेकर आती है। तो दृष्टा जब देखता है उसको तो वह फिर पता कर पाता है अच्छा कि इतनी सारी संभावनाएं थी किंतु उनमें से केवल एक ये परिणाम है जो कि सृष्टि ने मुझे दिया। तो अब ये सृष्टि का जो चुनाव हो रहा है कि वो कौन सा परिणाम चुन रही है, वह तो सृष्टि के ऊपर ही निर्भर करता है। तो ये कौन सी शक्ति है जो कि इस परिणाम को निर्धारित कर रही है? तो हम ये कहेंगे कि ये जो शक्ति है यही श्री कृष्ण की शक्ति है कि श्री कृष्ण ही इस प्रकृति के अध्यक्ष हैं, तो वही फिर चुनते हैं कि इनमें से कौन सा परिणाम आपको मिलेगा। तो ये जो परिणाम आपको मिला उससे ही फिर आगे की जो घटना होगी वह प्रभावित होती है। तो इस प्रकार से ये जो क्वांटम का क्षेत्र है उसमें उसमें जो घटनाएं घट रही होती हैं वह परिभाषित नहीं होती, उसमें एक एक उसमें अराजकता होती है कि कौन सा चुना जाएगा वो आपको पता नहीं होता। वो जब तक आपको उसका परिणाम मिलता नहीं है तब तक उसमें सदा एक शंका की भावना रहती है कि कौन सा परिणाम बाहर निकल के आएगा। तो ये ऐसा नहीं है कि आपने एक गेंद को किसी एक एंगल पर फेंका तो वो कितनी दूरी पे जाके गिरेगी वो आपको पता है, ऐसा नहीं होता है। और ये सूक्ष्म क्षेत्र पे होता है क्योंकि सूक्ष्मता में आपको जो सटीकता की आवश्यकता होती है वो बहुत अधिक होती है। तो उस सटीकता तक जाने के लिए आपको जब आप देखते हैं तो वहाँ पर अनिश्चितताएं महत्वपूर्ण हो जाती हैं। जब हम अपने चारों ओर देखते हैं, आप मान लीजिए आपने गेंद फेंकी, गेंद 10 मीटर के बजाय 10.1 मीटर पर भी गिरेगी तो भी आप बोलेंगे ठीक है ये तो मेरे लिए पर्याप्त है, इतना ही चाहिए। किंतु यदि आप बोलेंगे नहीं उसे 10.1 मीटर पर ही गिरना है, तो वहाँ पे जब आपको वो सूक्ष्म सटीकता की आवश्यकता होगी ना, तो वहाँ पे आपको वो सटीकता नहीं प्राप्त होगी। और हमें ये भी समझना चाहिए कि ठीक है जो ये सिद्धांत हैं, ग्रेविटी का सिद्धांत हो गया या जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स का सिद्धांत हो गया, ये सारे सिद्धांत अपने ओर पे कार्य करते हैं, किंतु इनके ऊपर सूक्ष्म परिवर्तन भी हो रहे होते हैं जो कि हम समझ नहीं सकते हैं। ये जो सूक्ष्म परिवर्तन होते हैं यहीं का वास्तव में खेल है। आप ऐसे उदाहरण देखिए कि देखिए जैसे मान लीजिए कि एक कॉमेट है जो कि मान लीजिए कि वह नेपट्यून के पास से जो है वो गुजर रहा है और वह फिर सूर्य का चक्कर लाके पुनः नेपट्यून की ओर जाएगा और बीच में पड़ती है पृथ्वी। अब जब वो वो जो कॉमेट है उसकी जो दिशा है वह गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत से ही निर्धारित होती है, किंतु उसमें छोटे छोटे परिवर्तन होते हैं। और मान लीजिए कि कोई छोटा सा एक क्वांटम इफेक्ट या कुछ ऐसा होता है जिससे कि उसमें बहुत ही सूक्ष्म सा परिवर्तन हो जाता है, बहुत ही छोटा सा परिवर्तन हो जाता है। अब यदि वो थोड़े से परिवर्तन से यदि वो चलेगा तो जब तक वो पृथ्वी तक आएगा तब तक उसका जो स्थान होगा उसमें एक परिवर्तन हो सकता है और उस परिवर्तन का प्रभाव पृथ्वी पर पड़ सकता है। तो ये जो अंतर होते हैं, इन अंतरों के भी प्रभाव पड़ सकते हैं जो कि हमारे जीवन की दिशा को परिवर्तित कर सकते हैं। और ये तो हमने केवल भौतिकी का उदाहरण लिया, यदि हम मनोविज्ञान का उदाहरण लें तो मनोविज्ञान में तो कितनी सारी अनिश्चितताएं, किसका मूड किस तरफ चला जाए हमें पता ही नहीं है। एक व्यक्ति के मूड से दूसरे व्यक्ति का मूड में परिवर्तन होता है और हमारे मन में बड़ी ही अजीबोगरीब से विचित्र सी विचारधाराएं उठती रहती हैं। कभी कभी कुछ उठता है, कभी कुछ उठता है, अपने आप ही उठता रहता है, जिस पर हमारा उतना नियंत्रण नहीं होता। तो मनोविज्ञान में तो बहुत अधिक परिवर्तन, और मनोविज्ञान से हमारे जीवन में जो परिवर्तन होता है तो कहीं अधिक है। तो ये जो अनिश्चितताएं हैं हमारे जीवन में, ये सारी अनिश्चितताएं इन्हीं सूक्ष्म परिवर्तनों के कारण उत्पन्न होती हैं। तो यदि हम ये कहें कि नहीं हमको सब कुछ पता है कि आगे कैसे चलेगा ब्रह्मांड, ये होगा वो होगा, तो ये एक हठधर्मिता वाली बात हो जाती है, ये एक अहंकार वाली बात हो जाती है कि हम प्रभु बन गए, हम ईश्वर बन गए। वास्तव में तो जो घट रहा है वह तो ईश्वर के ही इच्छा से घट रहा है। सूक्ष्म स्तर पर वही है जो कि परिवर्तन करता है, जिनके ये प्रभाव फिर हमारे जीवन में हम अनुभव करते हैं। तो ये बात हमको समझनी चाहिए और अपने जीवन में हमें इसी प्रकार से कार्य करना चाहिए। यही तो कारण है कि हमने इतना कुछ विज्ञान के बारे में समझ लिया है, तब भी हम एक अनिश्चित जीवन जीते हैं। क्यों? क्योंकि जो निश्चितता है वह तो केवल ईश्वर के साथ में ही है। ईश्वर से यदि हम परे हैं तो निश्चितता कुछ है नहीं, उसमें अनिश्चितता ही है। इसलिए हमें इन सब से बचना चाहिए और ये समझना चाहिए कि इस जीवन में बहुत सारी अनिश्चितताएं हैं जो कि वास्तव में आप कह सकते हैं कि उस दिव्यता से ही उत्पन्न हो रही हैं, क्योंकि वही है जो कि अध्यक्ष है। तो यद्यपि हमने विज्ञान को अच्छे से समझ लिया है और ये अच्छी बात है कि हमने विज्ञान को अच्छे से समझा और हमें और भी उसे समझने का प्रयास करना चाहिए और भी समझते जाना चाहिए, किंतु ये हमें इसलिए नहीं करना चाहिए कि हम इस सृष्टि पर नियंत्रण प्राप्त करना चाहते हैं, बल्कि हम इसे इसलिए करना चाहिए ताकि हम और दिव्य के समीप जाते जाएं, इस ब्रह्मांड को और अच्छे से समझ पाएँ और फिर दिव्य को भी उस प्रकार से हम अच्छे से समझ पाएँ, क्योंकि ब्रह्मांड को समझेंगे तो ब्रह्मांड भी वास्तव में दिव्य का ही एक पहलू है, तो हम उस प्रकार से दिव्य को ही समझेंगे। तो उस प्रकार से हमें समझना चाहिए, ना कि हम ये कहें कि नहीं हमने इस ब्रह्मांड को के विज्ञान को समझ लिया और अब हम जो है संपूर्ण सृष्टि को नियंत्रित कर सकते हैं, ये हमारे कंट्रोल में है। तो ऐसे हमें नहीं सोचना चाहिए, ये हम कभी कर नहीं पाएंगे, तो हो ही नहीं सकता, फंडामेंटली ही नहीं हो सकता वो।
तो वो वाली बात यहाँ पे हमें समझनी चाहिए। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।